और अब बात कर लेते हैं इंदौर की, जहां एक gim trainer पर लगा है मारपीट का आरोप।
आरोप यह भी है कि gim trainer ने युवती और उसके भाई के साथ मारपीट की है।
लेकिन मारपीट क्यों की है, जब आप ये वजह जानेंगे तो चौंक जाएंगे।
फिटनेस के चक्कर में कई बार लोग सेहत से खिलवाड़ करते हैं, यह मामला भी वैसा ही है।
यहां एक लड़की ने अपने वजन को कम करने के लिए जिम ज्वाइन किया, लेकिन ट्रेनर ने उसे दे दिया प्रोटीन पाउडर।
आरोप यह है कि पाउडर के इस्तेमाल के बाद युवती की तबीयत बिगड़ गई और इसके बाद अपने भाई के साथ वो gim trainer के पास पहुंची थी।
यहां ट्रेनर ने मारपीट की। पुलिस ने ट्रेनर वैभव शुक्ला के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है।
द्वारकापुरी थाना क्षेत्र में गोपर चौराहे के पास स्थित एक जिम में एक फरियादी महिला के द्वारा ये बताया गया कि वहाँ पर वो जिम करने जाती थी और वहाँ के ट्रेनर के द्वारा उसे कुछ प्रोटीन पाउडर और दिए गए थे और कुछ एक्सेसिव एक्सरसाइज उनसे करवाई गई थी, जिसके कारण उनका स्वास्थ्य बिगड़ने लग गया। जिसकी शिकायत करने के लिए अपने भाई के साथ जब वो जिम में पहुंची थी और अपना पैसा रिफंड कराने के लिए उन्होंने कहा था, तो उस पर से जिम संचालक ने मारपीट करी और वाद विवाद किया है, जिसके ऊपर से मुकदमा पंजीबद्ध किया गया, वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
और आखिरकार कितने खतरनाक हो सकते हैं ये सप्लीमेंट, ये भी जान लीजिए।
तो हाई प्रोटीन हो सकता है बहुत खतरनाक। आपको अपने वजन के हिसाब से ही प्रोटीन लेना चाहिए।
प्रति किलो वजन सिर्फ 1 ग्राम प्रोटीन जरूरी है। हाई प्रोटीन से किडनी और लिवर पर बुरा असर पड़ता है।
यहां तक कि आपकी मांसपेशियों को भी ये प्रोटीन पाउडर अगर आप सलाह के मुताबिक नहीं लेते हैं तो नुकसान पहुंचाता है।
क्रिएटिन से शरीर में वाटर रिटेंशन, सूजन की समस्या भी आ सकती है।
पाचन तंत्र पर भी इससे असर पड़ सकता है। हाई प्रोटीन से शरीर में जो गुड बैक्टीरियाज होते हैं वो कम हो जाते हैं।
इसके अलावा हाई प्रोटीन दिल को भी प्रभावित करता है।
और आइए बढ़ते हैं आगे, अब बात कर लेते हैं खनन माफियाओं की। मध्य प्रदेश में अब सरकारी जमीन पर कब्जा करना भारी पड़ सकता है।
इंदौर कलेक्टर ने भूमाफिया को चेतावनी देते हुए कहा है कि सरकारी जमीन पर बेजा निर्माण करने वाले, कब्जा करने वालों पर रासुका की कार्रवाई होगी।
यहां प्रशासन ने भूमाफिया पर कार्रवाई भी की है। सिरपुर क्षेत्र में सरकारी जमीन पर अवैध निर्माण किया जा रहा था।
प्रशासन मौके पर पहुंचा, अवैध कॉलोनी पर कार्रवाई की गई और यहां से अतिक्रमण हटाया गया।
जमीन पर कब्जा करना किस तरह से महंगा पड़ सकता है, आइए ग्राफिक्स के जरिए अब आपको बताते हैं, लेकिन पहले रिपोर्ट देख लीजिए।
क्षेत्र में खासतौर पर एयरपोर्ट से लगा हुआ जो एरिया है वहाँ पे मुझे पिछले 6-7 दिनों से शिकायत मिली थी कि कुछ कतिपय 3-4 अराजक तत्व हैं जिनके द्वारा 3-4 जगहों पर अवैध कॉलोनी काटने का काम किया जा रहा है और ख़ासतौर पर जो शासकीय ज़मीन है, पट्टे की ज़मीन है, उस पर भी इस प्रकार का काम हो रहा है और उस पर निर्माण भी चालू हो गए हैं। तो आज हम लोगों ने पूरी नगर निगम की टीम सुबह से ही लगाई है और 3 या 4 जगहों पर आज हम लोग कार्रवाई करेंगे। अभी तक जो मेरी जानकारी है लगभग 15-20 के आसपास जो निर्माण हो रहे थे उनको हम लोग तोड़ चुके हैं और शाम तक ये संख्या जो है वो 50 से 100 तक भी पहुंच सकती है। कुल मिलाकर जो भी इस प्रकार के अवैध निर्माण है उनको तो हटाएंगे ही, लेकिन इसमें जो लोग शामिल हैं, जो लोग ये प्लॉट बिक्री का काम कर रहे हैं, कॉलोनी काटने का काम कर रहे हैं, उनके ऊपर बहुत कड़ी कार्रवाई होगी और शासकीय ज़मीन पर अगर इस प्रकार की चीज़ें पाई जाएंगी तो अगर आवश्यकता पड़ी तो उसके ऊपर रासुका की कार्रवाई भी हमारे द्वारा करी जाएगी।